Hello friends, good morning. आज के इस वीडियो में बात करते हैं typhoid fever का इलाज। typhoid fever होता क्यों है और कौन सा घरेलू उपाय तथा कौन सा होम्योपैथिक treatment लिया जाए और कौन सा टेस्ट करते हैं, आज पूरी बात आपको ठीक से समझ में आ जाएगी। वीडियो अंत तक पूरा देखिए। तो देखिए, जो typhoid fever है इसको मियादी बुखार के नाम से भी जाना जाता है। typhoid fever एक संक्रामक रोग है जो कि पुअर या कम सैनिटाइजेशन की वजह से फैलता है, मतलब साफ़ सफाई ठीक से न होने की वजह से फैलता है, यानी दूषित खाना, भोज्य पदार्थ से फैलता है या फिर नाखून कटे न रहने की वजह से फैलता है। तो इस तरह से समझ लीजिए कि पुअर सैनिटाइजेशन वाली स्थिति में typhoid fever के संक्रमण की संभावना बढ़ जाती है। यानी जो आप पानी पी रहे हैं वो दूषित है या फिर जो भोजन ले रहे हैं वो दूषित हो तो typhoid fever हो सकता है। और typhoid fever प्रमुख रूप से दूषित भोजन और पानी से फैलता है और प्रमुख रूप से साल्मोनेला टाइफी नामक बैक्टीरिया इसके लिए जिम्मेदार होता है। तो देखिए, साल्मोनेला टाइफी प्रमुख रूप से जिम्मेदार होता है। इसी तरीके के और 3 बैक्टीरिया पाए जाते हैं। typhoid के परीक्षण के लिए वाइडल टेस्ट या BMAC test कराते हैं। तो वाइडल टेस्ट से अच्छा है BMAC test, इसको बोलते हैं बोन मैरो एस्पायरेशन कल्चर। तो ये टेस्ट और अच्छा है। तो आप इन दोनों में से किसी टेस्ट से पता कर सकते हैं कि आपको जो fever आ रहा है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल typhoid fever ही है। तो typhoid के लक्षण की अगर बात किया जाए तो एकदम लक्षण क्लियर से आते हैं। स्लो ऑनसेट ऑफ fever, और fever हमेशा लगभग बना रहता है, 1 डिग्री सेल्सियस के कम रेंज में घटता या बढ़ता है, यानी 1 डिग्री सेल्सियस कम हो गया या फिर 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा। पहला लक्षण है बुखार, दूसरा सर दर्द, तीसरा पेट से जुड़े हुए लक्षण जैसे डायरिया, डिसेंट्री, कब्ज, चौथा स्प्लीनोमेगैली, मतलब जो स्प्लीन है उसमें सूजन आ जाए, और पांचवा धीमे धीमे बुखार का चढ़ना, बुखार हमेशा बने रहना और 1 डिग्री सेल्सियस के अंतराल पर घटना और बढ़ना। तो इस तरह से जो typhoid fever है वो कंटिन्यूअस fever है ना, यानी 1 डिग्री सेल्सियस के रेंज में घटता और बढ़ता है। तो इस तरह से हमेशा fever बना रहता है, सर दर्द, ये सब सिम्टम्स आते रहते हैं। तो ये सब प्रमुख सिम्टम्स हैं। उसके साथ साथ डायरिया, डिसेंट्री होते हैं और डायरिया डिसेंट्री से स्मेल बहुत ज़्यादा आती है, बदबू बहुत ज़्यादा आती है ना। तो यानी इसका जो करेक्टरिस्टिक्स है कि स्टूल और जितने भी पसीना है इन सब से बहुत ज़्यादा स्मेल आती है ना। तो ये सब जो typhoid fever है उसके करेक्टरिस्टिक्स हैं। और घरेलू इलाज की अगर बात करें तो घरेलू इलाज आसानी से ऐसा इलाज जो आप कर सकते हैं और इनिशियल स्टेज में typhoid fever ठीक हो जाता है। तो पहला घरेलू इलाज है, 5 लौंग को 2 लीटर पानी में उबालें तब तक जब तक पानी आधा रह जाए, यानी उसको उबाल करके 1 लीटर बना लीजिए। इस पानी को छान कर रख लीजिए और इसी पानी को आधा आधा कप दिन में 4 बार पिलाइए। जब पानी ख़त्म हो जाए तो फिर बॉयल करके रख लीजिए, क्योंकि जो typhoid fever है ये 4 हफ्ते तक बॉडी में रहता है। पहले 2 हफ्ते में बढ़ता है, उसके बाद धीमे धीमे कम होने लगता है। तो 4 हफ्ते का कोर्स है typhoid fever का बॉडी के अंदर, तो आप इसको लगातार करते रहें। या दूसरा घरेलू उपाय क्या है, उबले हुए पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर 4 टाइम पिलाएं। पानी गुनगुना रहने पर ही पिलाएं, गर्म पानी ना पिलाएं, गुनगुना पानी पिलाएं। जब गुनगुना रह जाए तो उसमें 1 चम्मच शहद मिला करके 4 से 5 बार पिलाते रहें उसको। तो जो संक्रमण है, जो आंत है, उसमें जो संक्रमण है उसको कम करेगा, ख़त्म हो जाएगा। और तीसरा घरेलू उपाय है, रोगी को दूध में नारंगी का रस मिलाकर पिलाएं या फिर दूध पिलाकर नारंगी खिलाएं, दिन में लगभग 3 बार। तो इन 3 घरेलू उपाय करने से जो typhoid fever की जो समस्या है इनिशियल स्टेज में बहुत आसानी से निजात पाई जा सकती है। अगर संक्रामक काफ़ी हो चुका होगा तो उसके लिए कुछ दवा भी लेनी पड़ेगी। तो होम्योपैथी की दवाइयाँ जो है सुपर तरीके से काम करके जो typhoid का fever है उससे निजात दिला सकती हैं। तो देखिए, जो होम्योपैथिक treatment की जो दवा है, यहाँ पे 3 दवाइयाँ बताई गई हैं और किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आसानी से अवेलेबल हैं, तो आप उसको लेके सेवन करें। पहली दवा है आर्सेनिक एल्बम 30 पावर की, 4 गोली सुबह लेना है। और दूसरी दवा है बायो कॉम्बिनेशन 11 नंबर की, 4 टैबलेट्स 1 कप गुनगुने पानी में घोलकर 3 बार। और तीसरी दवा है बैप्टीसिया 30 की 4 गोली शाम और रात को लीजिए। तो इन 3 दवाओं से और कोई एक घरेलू उपाय करने से जो typhoid की समस्या है उसमें आसानी से निजात संभव है। तो देखिए, जो typhoid fever है इसको एंटरिक fever भी बोलते हैं, hindi में मियादी बुखार भी बोलते हैं। तो ये लगभग इसका 4 हफ्ते का कोर्स होता है। तो पहले 2 हफ्ते में बढ़ेगा, उसके बाद धीमे धीमे कम होने लगेगा। और ख़ास बात ध्यान रखें कि ये पुअर सैनिटाइजेशन वाली स्थिति में ज़्यादा फैलता है और ऐसे बच्चों को भी ज़्यादा फैलता है जिनकी पोषण स्थिति कमज़ोर है ना, माल न्यूट्रिशन वाले कुपोषित बच्चों में ज़्यादा फैलने की संभावना बनती है। तो कोई भी बच्चा अगर बोले कि हमेशा उसके लगातार पेट में दर्द कर रहा है तो हो सकता है कि उसको typhoid का इन्फेक्शन हो चुका हो।
इसी तरीके के और वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स को भी शेयर करें। सब्सक्राइब करने में पैसा नहीं लगता। जो नीचे रेड कलर की बटन दिख रही है आप उसको दबा के काला कर दीजिए तो ये सब्सक्राइब हो गया। इससे फ़ायदा क्या हुआ कि नया वीडियो जब अपलोड होगा तो आपको उसको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप उस वीडियो को देख करके अपनी जानकारी को बढ़ा सकते हैं। क्योंकि जो बीमारियां हैं उसके बारे में जानकारी ही प्राथमिक इलाज है। जानकारी होना प्राथमिक इलाज है। तो आप प्राथमिक इलाज आप खुद से कर सकते हैं। तो हमसे जुड़ने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स को भी शेयर करें। Thank you.